हेलो फ्रेंड, कैसे हैं आप लोग? मैं आशा करता हूं कि आप लोग अच्छे होंगे। Friend, Bihar forest guard new vacancy का नोटिफिकेशन जारी कर दिया गया है। फ्रेंड, इस वीडियो में हम लोग जानेंगे कि फॉर्म कब से कब तक अप्लाई होगा, फॉर्म भरने के लिए क्या योग्यता होना चाहिए और कौन कौन से विद्यार्थी इस फॉर्म को भर सकते हैं। तो फ्रेंड, बिना देर के चलते हैं वीडियो के टॉपिक पर और vacancy के बारे में समझते हैं। सबसे पहले फ्रेंड, हम लोग एप्लीकेशन फ़ी के बारे में जान लेते हैं। तो फ्रेंड, एप्लीकेशन फ़ी की बात करें तो जनरल, ओबीसी, ईडब्ल्यूएस को फॉर्म भरने में चार सौ पचास रुपया लगेगा। मैंने क्या बोला फ्रेंड कि जनरल, ओबीसी, ईडब्ल्यूएस को फॉर्म भरने में चार सौ पचास रुपया लगेगा और एससी एसटी को फॉर्म भरने में एक सौ बारह रुपया लगने वाला है, समझे ना फ्रेंड। जिसमें आयु सीमा की बात करें फ्रेंड तो कम से कम उम्र 18 साल रहना चाहिए और अधिक से अधिक उम्र 23 साल रहना चाहिए। और फ्रेंड, ओबीसी को उम्र में तीन साल का छूट मिलता है और एससी एसटी को उम्र में पाँच साल का छूट मिलता है। और ये vacancy फ्रेंड सभी स्टेट के विद्यार्थी फॉर्म को भर सकते हैं, चाहे वो किसी भी स्टेट के हों, वो इस फॉर्म को भर सकते हैं। लेकिन फ्रेंड, वो फॉर्म डालेंगे ना दूसरे स्टेट वाले विद्यार्थी तो उनको जनरल में काउंट कर लिया जाएगा। जैसे कि बिहार के ओबीसी एससी एसटी है ना, तो बिहार से फॉर्म भरेंगे तो ही वो एससी एसटी में काउंट होंगे, चाहे ओबीसी में काउंट होंगे। लेकिन बाहर से कोई एससी एसटी या ओबीसी फॉर्म अप्लाई करता है तो जनरल में ही काउंट होगा, समझे ना। क्या दूसरे स्टेट में आप लोग को आपको आरक्षण नहीं दिया जाता है, समझे ना। आप लोग दूसरे स्टेट से अप्लाई करते हैं तो आप लोग को जनरल में ही काउंट किया जाएगा। और ये vacancy सबसे अच्छा vacancy है फ्रेंड, इसमें आप लोग को वर्दी पर एक स्टार भी मिलेगा। अपने आप में सोच सकते हैं, आपको वर्दी पर एक स्टार स्टार मिलता है तो स्टार का कितना रुतबा है फ्रेंड बिहार में, समझे ना। तो आगे चलते हैं फ्रेंड। तो इसमें फ्रेंड बारहवां पास सभी विद्यार्थी फॉर्म को अप्लाई कर सकते हैं। किसी भी बोर्ड से फ्रेंड अगर जो आप लोग बारहवां पास हैं तो इस फॉर्म को भर सकते हैं, समझे ना। कितना भी परसेंटेज है, कोई भी सब्जेक्ट से पास है तो फॉर्म को डाल सकते हैं। देखिए फ्रेंड, यहाँ पर हाइट वेट चेस्ट के बारे में बताया गया है, हम लोग समझ लेते हैं कि फॉर्म अप्लाई करने के लिए हाइट वेट चेस्ट कितना चाहिए। तो फ्रेंड, मेल की बात करें, जनरल ओबीसी के मेल की बात करें हाइट की, तो एक सौ पैंसठ सेंटीमीटर हाइट रहना चाहिए जनरल ओबीसी के मेल को, और एससी एसटी को 60 सेंटीमीटर रहना चाहिए, और ईबीसी को फ्रेंड एक सौ पैंसठ सेंटीमीटर हाइट रहना चाहिए मेल को, समझे ना। और फीमेल को फ्रेंड 160 सेंटीमीटर हाइट रहना चाहिए, चाहे वो किसी भी कैटेगरी की महिला हो, उसे 160 सेंटीमीटर हाइट रहना चाहिए। चेस्ट की बात करें फ्रेंड तो जनरल ओबीसी के चेस्ट की बात करें मेल की तो इक्यासी से छियासी, समझे ना, इक्यासी बुना फुलाया, फुलाने के बाद छियासी रहना चाहिए। और फ्रेंड एससी एसटी की मेल की बात करें तो उनासी से चौरासी, बिना फुलाए उनासी और फुलाने के बाद चौरासी होना चाहिए। और ईबीसी को फ्रेंड इक्यासी से छियासी, बिना फुलाए छियासी, इक्यासी और फुलाने के बाद छियासी होना चाहिए, समझे ना। फ्रेंड, bihar forest guard में आप लोग को चलना होता है, समझे ना। bihar forest guard में आप लोग को रनिंग नहीं करना होता है, चलना होता है। कितना चलना पड़ता है फ्रेंड, मेल को 25 किलोमीटर चार घंटा में चलना पड़ता है। मेल को 25 किलोमीटर चार घंटा में और महिला को 14 किलोमीटर चार घंटा में चलना होता है, समझे ना फ्रेंड। तो इसमें अप्लाई डेट की बात करें फ्रेंड तो आप लोग का जो अप्लाई डेट है ना फ्रेंड, वो अगस्त से स्टार्ट होगा। इस फॉर्म में आप लोग का जो अप्लाई डेट है वो अगस्त के महीने से आप लोग का अप्लाई डेट स्टार्ट हो जाएगा। तो अगस्त में कब से फ्रेंड, तो अगस्त में किसी भी समय से फॉर्म भराना स्टार्ट हो जा सकता है, चाहे तो पहले सप्ताह से ही स्टार्ट हो जाए, चाहे तो आप लोग को एंड तक के फॉर्म स्टार्ट हो जाएगा, समझे ना फ्रेंड। आप लोग के मन में लग रहा होगा फ्रेंड कि सर आपने इतना पहले इस वैकेंसी के बारे में क्यों बता दिया, तो मैं आप लोग को बता दूं फ्रेंड कि इस वैकेंसी में आप लोग को फिजिकल पर मेरिट नहीं बनने वाला। यही एक वैकेंसी है फ्रेंड जिस पर फिजिकल में मेरिट नहीं बनता है, नहीं तो बिहार में अधिकतर वैकेंसी में फिजिकल पर मेरिट बनता है। इस वैकेंसी में फ्रेंड आप लोग को रिटर्न पर मेरिट बनने वाला है। आप लोग अपने रिटर्न को भी तैयारी कीजिएगा तो ही आप लोग से वैकेंसी निकलेगा। मान लीजिए कि मैं आप लोग को वैकेंसी अगस्त में आएगा, अगस्त में बताता तो क्या फायदा होता फ्रेंड, एक दो महीने में एग्जाम हो जाता और आप लोग फेल कर जाते, मेहनत नहीं करते तो। इसीलिए मैं अभी से बता दिया फ्रेंड कि आप लोग अपने मेहनत में लगे रहिएगा और इस वैकेंसी को निकालिएगा। फ्रेंड वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा। इस वैकेंसी से संबंधित कोई भी डाउट रहता है तो आप लोग कमेंट जरूर कीजिएगा, मैं आप लोग को कमेंट के माध्यम से डाउट को सोल्व करने का कोशिश करूंगा। तब तक के लिए फ्रेंड जय हिंद।